Namaskar Doston, Nityasadhana में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे घर के मंदिर में रोज भगवान को भोग कैसे लगाना चाहिए, भगवान को भोग लगाने में किन किन चीज़ों का सावधानियां रखनी चाहिए, यह सब चर्चा हम आपको इस वीडियो में करेंगे। दोस्तों, घर में भगवान को भोग अंतर मन से भगवान को भोग लगाना चाहिए। भगवान आपके प्रेम के भूखे हैं, इसलिए भगवान को जो भी भोग लगावें शुद्धता से लगावें और शुद्ध मन से लगावें। दोस्तों, भगवान को भोग सात्विक चीज़ों का भोग लगाना चाहिए। ऐसा नहीं है कि घर में खाना बनाएं और खाना बनाने के बाद उसमें किसी को खिला दे फिर ले जा कर के भगवान को भोग लगाना चाहिए। नहीं, उसको भगवान को भोग शुद्ध और शुद्ध चीज़ों का भोग और साफ चीज़ों का भोग लगाना चाहिए। जैसे आप अपने घर में खीर का भोग लगा सकते हैं, खीर बना लें और उसमें थोड़ा सा घी डाल दें, तुलसी दल डाल दें और उनको भगवान को आप भोग लगा सकते हैं। घर में भोग ज़रूर लगाना चाहिए, घर के मंदिर में भोग रोज़ ज़रूर लगाना चाहिए। या आप फल का भोग लगा सकते हैं, कोई भी मौसमी फल आया हो आपके घर में तो उसका भोग लगा दें। अगर आपके पास पांच प्रकार के फल हैं तो और भी बढ़िया है, आप पांच प्रकार के फल का भोग लगा सकते हैं। अगर वो भी नहीं है आपके पास तो दोस्तों फूल का भोग लगा सकते हैं, केवल फूल चढ़ा करके, यही हमारे पास है, भगवान से हाथ जोड़ करके प्रार्थना कर सकते हैं। अगर वो भी नहीं है आपके पास तो जल का भोग लगा सकते हैं। अगर जल भी नहीं है दोस्तों तो आप मानसिक भाव से भोग लगा सकते हैं, या दूध की बनी मिठाइयाँ, पंचमेवा, मिश्री, गुड़, किसी भी चीज़ का आप भोग लगा सकते हैं। दोस्तों, किस पात्र में भोग लगाना चाहिए? शास्त्र के अनुसार दोस्तों सोना चांदी में भोग लगाना चाहिए, नहीं तो तांबा में, पीतल में, किसी भी पात्र में आप भोग लगा सकते हैं। अगर आपके पास स्टील के बर्तन हैं तो आप साफ स्टील के बर्तन नए खरीद लें और उसमें केवल पूजा पाठ का ही काम करें, उसे घर में खाने पीने में यूज नहीं करना चाहिए। आप उसमें भी भगवान को भोग लगा सकते हैं। अगर वो भी नहीं है तो आप पत्ते पर भगवान को भोग लगा सकते हैं, वो भी भगवान स्वीकार करेंगे। दोस्तों, जल का घेरा बना लें, भगवान को जल के घेरे में जो भी आपको चढ़ाना है, प्रसाद चढ़ाना है, उनको भोग लगाना है, उसको रख करके आप भोग लगा सकते हैं। भगवान को कभी भी भोग लगाते समय भगवान के दाहिने तरफ भोग लगाना चाहिए। दोस्तों, भोग लगाने से पहले आपको अग्निदेव को जरूर भोग लगाना चाहिए। अग्निदेव को भोग लगाने के बाद ही आपके घर के मंदिर में भोग लगाना चाहिए। जब भी किसी भी चीज़ का अगर आप भोग लगाते हैं तो उसमें थोड़ा सा तुलसी दल का पत्ता ज़रूर डालना चाहिए। भोग लगाते समय आपको घंटी ज़रूर बजानी चाहिए। अगर आप घंटी नहीं बजाते हैं तो ताली ही बजाएं, लेकिन भगवान को भोग लगाते समय घंटी या ताली ज़रूर बजाना चाहिए। अगर गणेश जी को भोग लगाते हैं तो उन्हें दुर्वा का भोग लगाना चाहिए। शिव परिवार को तुलसी दल नहीं चढ़ाया जाता है, इस वजह से इसका ध्यान दें। दोस्तों, अगर गणेश जी को भोग लगाते हैं तो दुर्वा का भोग लगा लें। और जब भी आप भोग लगाते हैं तो भोग लगाते समय, भोग लगाने के बाद थोड़ी देर हाथ जोड़ करके आंखें बंद कर लेनी चाहिए और भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए, क्षमा याचना करनी चाहिए। भोग दोस्तों, भोग लगाने के बाद वहाँ भोग को छोड़ना नहीं चाहिए, उसे थोड़ी देर बाद वहाँ से हटा लेना चाहिए। घर के मंदिर में भोग उसी तरह से लोग छोड़ देते हैं, अगले दिन उठाते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। अब दोस्तों बात आती है भोग किन चीज़ों की सावधानियाँ रखनी चाहिए। भोग लगाते समय भोजन अशुद्ध नहीं होना चाहिए। जो भी आप भोग लगाना चाहें वो शुद्धता और साफ होना चाहिए और लहसुन प्याज का भोग कभी नहीं लगाना चाहिए। इन चीज़ों का विशेष ध्यान देना चाहिए। दोस्तों, भोग जो भी चीज़ें आप बना रहे हैं, जैसे खीर बना रहे हैं या कोई भी चीज़ें बना रहे हैं, तो भोग बनाते समय चप्पल पहन करके नहीं बनाना चाहिए। वैसे तो अपने किचन में चप्पल पहन के ही नहीं जाना चाहिए, लेकिन भोग का प्रसाद बनाते समय आपको चप्पल पहन के नहीं बनाना चाहिए। और ये ज़रूर ध्यान दें कि शिव परिवार को तुलसी पत्र नहीं चढ़ाया जाता है, इसलिए तुलसी दल उनको नहीं चढ़ाना चाहिए। ये थी कुछ विशेष जानकारियाँ दोस्तों। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।